हे डू ऑल, कैसे हो तुम सभी लोग? आई होप सो तुम लोग बहुत ही ज्यादा बढ़िया हो गए यार। आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं मोल कॉन्सेप्ट। मोल कॉन्सेप्ट मैं ऑलरेडी एक बार करा चुका हूं, but this lecture is very different क्योंकि आज हम लोग यहाँ पर एकदम ईजीएस्ट वे में सारी चीजें कर रहे होंगे और कठिन से कठिन पीवाईक्यूज को भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर से आज हम mole concept complete chapter with PYQs निपटा रहे होंगे for your ICSE class 10 2024। Start करते हैं यार। देखो गे लुसैक लॉ के साथ। सबसे पहले तो गे लुसैक लॉ, अगर हम डायरेक्टली इस पे आए उससे पहले हमको बॉयल्स लॉ और चार्ल्स लॉ पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। बॉयल्स लॉ क्या कहता है कि भैया आपका जो वॉल्यूम होता है ना, it's inversely proportional to the pressure अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है। और चार्ल्स लॉ क्या कहता है कि भैया it's directly proportional to the temperature अगर प्रेशर कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये दो लॉज जो ना बहुत ही ज्यादा सिंपल लॉज है, ठीक है। बस सिंपल सी बात याद ये रखनी है कि इनवर्स हम लोग यहाँ पर से रिलेशन यूज कर रहे होंगे इन द बॉयल्स लॉ, जहां पर अपन जो है टेम्परेचर को कांस्टेंट रख के यहाँ पर से प्रेशर के साथ रिलेशन बनाएंगे। और चार्ल्स लॉ जो होता है बेसिकली इसमें हम लोग volume is directly proportional to temperature, यहाँ पर प्रेशर कांस्टेंट हो रहा होता है, ठीक है। और ये डायरेक्ट रिलेशन यहाँ पर से बन रहा होता है। ऑन कंबाइनिंग बोथ इक्वेशंस, अगर हम जैसे इन दोनों को कंबाइन करते हैं, यहाँ पर अपन को एक इक्वेशन मिलती है P V by T which is like basically equal to K, and this K is a constant, ठीक है। ये के क्या होता है, दिस इज अ कांस्टेंट, ठीक है। अच्छा, यहां पर से अगर तुम देखोगे बेसिकली हम यहां पर एक प्रॉपर इक्वेशन फॉर्म कर सकते हैं, P one by V, like P one V one by T one is equal to P two V two by T two which is equal to K, K constant, ठीक है। सो इतनी बात को यहां पर से अच्छे तरीके से तुम एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो सबसे इंपॉर्टेंट सार निकल के आता है ना, एकदम समझ रहे हो, एकदम मेन यूजफुल प्रोडक्ट, मतलब सबसे मीठा पोर्शन एक फल का, वो ये है, ठीक है। उसके बाद में बॉस आगे बढ़ेंगे तो यहां पर से अपन स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर के बारे में तो पता नहीं कब से सुनते हुए आ रहे होते हैं। यहां पर से जो है ना तुम्हारा volume of F like of any gas कितना हो रहा होता है, 22.4 लीटर होता है। अच्छा, कुछ चीजें यहां पर जो याद रखनी जरूरी है, टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस होता है या फिर केल्विन स्केल पे 273 केल्विन। प्रेशर की बात करें 1 एटीएम प्रेशर होता है या फिर लेकर के 760 mm ऑफ एचजी, इसको तुम 76 सेंटीमीटर ऑफ एचजी करके भी लिख सकते हो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। उसके बाद में बॉस आगे बढ़ेंगे तो यहां पर से आप पहली बात तो मैं मोल्स, अब भैया मोल कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हो, मोल्स को क्वांटिटी में तो समझ लो। देखो यहां पर अगर मोल को तुम क्वांटिटी में समझने जाते हो तो, तो होता क्या है, जैसे कि तुमने एक डजन बनाना लिया, एक डजन बनाना मतलब 12 बनानास हो गए। तो सेम अगर तुम एक मोल बनानास लेते तो वो कितने बनानास होते, बस क्वांटिटी का खेल है। जैसे कि एक डजन, डजन का मतलब 12 है, यहां पर से मोल का मतलब होता है 6.022 into ten to the power 23। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन स्टिल 6.022 into ten to the power 23। अच्छा, ये जो होता है ना, इसको अपन पता क्या बोलते हैं, इसको अपन बोलते हैं अवोगाड्रोज नंबर। इसको, इसको अपन क्या बोलते हैं, अवोगाड्रोज नंबर, ठीक है, अवोगाड्रोज नंबर, ठीक है। तो ये हो जाता है तुम्हारा अवोगाड्रोज नंबर, जिसको तुम एन ए के थ्रू भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पर से अपन को एन ए बनानास मिल जाते हैं या फिर 6.022 into ten to the power 23 bananas मिल जाता है। सेम वे अगर 1 मोल एटम्स की बात करूं तो, तो भैया क्या होगा, तो यहाँ पर 6.022 into ten to the power 23 atoms मिल जाएंगे। सेम अगर मैं 1 मोल मॉलिक्यूल्स की बात करूं तो, तो भैया यहाँ पर 6.022 into ten to the power 23 molecules मिल जाएंगे। सिंपल सी बात है एकदम। उसके बाद में बॉस अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं तो देखो यहां से जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो बेसिकली अब हम लोग डायरेक्टली बात करते हैं गे-लुसैक्स लॉ की।
तो ये क्या होता है ना, सिर्फ तो सिर्फ गैसेस पे एप्लीकेबल होता है, और ये एक सिंपल सी बात है, एकदम simple, that when gases combines they bear a simple ratio. Simple सा लॉ है, सिंपल सी बात है कि भाई यहाँ पर से जो है लेकर के आपको सिंपल रेशियो देखने को मिल जाएगा। Like when gases react they bear simple ratio to each other. अब इसका मतलब क्या है, H2 plus Cl2, जैसे तुमने करा यहाँ पर एक वॉल्यूम एक volume gives you two H C L, जो कि अगेन एक गैस है, दो वॉल्यूम, तो यहाँ से एक सिंपल रेशियो बन के आया one is to one is to two, ठीक है। सेम अगर इधर देखोगे N two plus three S two, one volume three volume gives you two N S three, यहाँ पर से अपने पास दो वॉल्यूम आ गए, तो इधर पे भी एक सिंपल रेशियो आ गया one is to three is to two, ठीक है। तो ये यहाँ पर से रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के बीच में जितनी भी गैसेस होती है उनके अंदर जो भी उनके वॉल्यूम्स का सिंपलेस्ट लाइक रेशियो होता है उसकी बात कर रहे होते हैं गेलुसैक लॉ, ठीक है। अब यहाँ से एक चीज याद रखना कि जो वॉल्यूम और लिक्विड होते हैं ना, और जितने भी like, uh, volume of liquid and solid होते हैं उनको लेकर के अपन क्या करते हैं ना, उनके रेशियो को अपन जीरो मान लेते हैं, are considered to be zero, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर से अपन को सिर्फ गैसेस की बात करनी है, तो लिक्विड या सॉलिड जो भी बन रहे होंगे उनके वॉल्यूम्स को अभी सिर्फ रेशियो के लिए अपन जीरो मान लेंगे, ठीक है। तो अपन को ऐसे एक सिंपलेस्ट रेशियो को जो ना लेकर के बनाना पड़ रहा होता है। गोइंग फॉरवर्ड आगे बढ़ेंगे तो यार देखो यहाँ पर से अब अवोगाड्रोज लॉ की मैं बात करता हूं। अवोगाड्रोज लॉ क्या कहता है, गेलुसैक लॉ से ही जो ना लेकर के इंस्पायर्ड है, that equal volumes of all gases under similar condition of temperature and pressure contain the same number of molecules. मतलब क्या है भैया इसका? इसका मतलब बॉस ये है कि मतलब जो इक्वल वॉल्यूम्स होते हैं ना of gases under similar condition of temperature and pressure, तो मान लो मैंने अगर एसटीपी पे दो गैसेस ले ली, एक V1 और एक V2, और इनका दोनों का वॉल्यूम V के बराबर है, ठीक है, तो इनके अंदर क्या होंगे, सेम नंबर ऑफ मोल्स होंगे, या फिर कह सकते हो मॉलिक्यूल्स होंगे, समझ रहे हो, सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे। सिंपल सी चीज एकदम कि मान लो हमारे पास दो गैसेस हैं, ठीक है, हमारे पास क्या है, दो गैसेस हैं V1 और V2, STP पर है दोनों, ठीक है, फिजिकल कंडीशन क्या है, सेम है, ठीक है, फिजिकल कंडीशन क्या है, कांस्टेंट है, सेम है, ठीक है, और दोनों का वॉल्यूम सेम है, ठीक है, V1 is equal to V2 is equal to V, volume है, ठीक है। तो यहाँ पर इस केस में होगा क्या कि भाई इस केस में जो ना बेसिकली आपके पास में कुछ ऐसी चीज आ रही होगी दैट, अ, यहाँ पर से तुम्हारे पास बेसिकली तुम्हारे पास जो रिजल्ट होगा वो कुछ ऐसा होगा कि इसके अंदर मान लो एन मॉलिक्यूल्स हैं, तो इसके अंदर भी क्या होंगे, एन मॉलिक्यूल्स होंगे, तो सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे, सेम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, समझ गए। चलो बहुत बढ़िया। उसके बाद में अब तुम अगर यहाँ से देखते हो तो जो एटोमिसिटी की बात आ रही होती है, व्हाट इज दिस एटोमिसिटी, एक मॉलिक्यूल के अंदर एक किसी भी एलिमेंट के कितने एटम्स होंगे, सो मतलब number of atoms present in one molecule of that element, ठीक है। मतलब जैसे कि अगर अपन बात करें मोनो एटॉमिक जो होते हैं वो हीलियम हो गया, डाई एटॉमिक में तुम्हारा हाइड्रोजन हो गया, ट्राई एटॉमिक में तुम्हारा ओजोन हो गया, टेट्रा एटॉमिक में तुम्हारा फॉस्फोरस हो गया, ऑक्टा एटॉमिक में तुम्हारा सल्फर हो गया, तो इस तरीके से, ठीक है। अच्छा, एप्लीकेशन क्या है अवोगाड्रोज लॉ की, यहाँ पर से तुम्हारा ये सबसे पहले तो एक्सप्लेन करता है गेलुसैक्स लॉ को बहुत अच्छे तरीके से, उसके बाद में ये एटोमिसिटी को जो है ना लेकर के डिटरमाइन करता है, किसको, एटोमिसिटी को। उसके बाद में ये डिटरमाइन करता है तुम्हारे molecular formula of the gases को, ठीक है, और साथ साथ ये डिटरमाइन करता है relation between molecular mass and vapour density, ठीक है। चलो उसके बाद में बॉस अगर अभी अपन आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले तो यहाँ पर से कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो तुमको समझने बहुत ज्यादा जरूरी है।
जैसे सबसे पहले आता है relative atomic mass. Relative word का कहीं पे भी इस्तेमाल हो जाए मतलब कि कोई यूनिट नहीं है, देख लो unit is equal to unitless. Atomic mass, atomic mass मतलब कि atomic mass of an atom, किसी भी एक एटम का एटॉमिक मास, सिंपल सी बात। रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, तो भैया molecular mass of atom unit क्या है, यूनिटलेस। अच्छा, अगर मान लो एटॉमिक मास निकालने जाते तो क्या करते, एटॉमिक मास अगर हम लोग लेकर के निकालने जाएँ ऑफ एटम तो यहाँ पर यूनिट होती है एएमयू, लेकिन वहीं ग्राम एटॉमिक मास की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ यूनिट होती है ग्राम। सिंपल सा डिफरेंस है कि मान लो अगर हमारे पास में हम एटॉमिक मास निकाल रहे हैं किसका, एक एटम ऑफ, एटॉमिक मास किस एटम का, मान लो हम लोग एक ऑक्सीजन के एटम का निकाल रहे हैं, ठीक है, तो ये कैसे निकालेंगे अपन, ये हो जाएगा अपना मान लो 16 AMU, वेरएज अगर अपन इसका ग्राम एटॉमिक मास निकालते, ठीक है, क्या निकालते, ग्राम एटॉमिक मास निकालते, ठीक है, तो ये कितना हो जाता, ये बेसिकली इसका हो जाता 16 ग्राम, ठीक है। तो बस इतनी सी बात हो रही है। अच्छा, ग्राम मॉलिक्यूलर मास की बात करूँ तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास इसकी यूनिट क्या होती है, ग्राम होती है, ठीक है। चलो उसके बाद में अगर मैं आगे बढ़ता हूँ so basically relative vapour density. अब अगर मैं रिलेटिव वेपर डेंसिटी की बात कर रहा होता हूँ, ठीक है, सो बेसिकली यहाँ पर से सीन क्या होता है रिलेटिव वेपर डेंसिटी में, ठीक है, इसको अच्छे तरीके से समझना, that mass of volume V of gas under similar condition और उसके बाद में mass of volume of H two gas under similar condition. अब मैं एक चीज जानता हूं, अगर मैं सिमिलर कंडीशंस की बात करूँगा तो भैया यहाँ पर हमारे H2 गैस का मास कितना आएगा, 2 आता है, two into one is equal to two, है ना। तो यहाँ पर से अपन क्लियरली एक बात बोल सकते हैं कि that molecular mass of any gas, ठीक है, बाय 2 कर दोगे तो उसकी वेपर डेंसिटी निकाल सकते हो। तो रिलेशन क्या बनता है, 2 into V D is equal to molecular mass. ये एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इसको तुमको अपने दिमाग में छाप लेना है एकदम अच्छे तरीके से, ठीक है। चलो, क्योंकि इस पे गारंटेड एक कोई छोटा सवाल भी बन सकता है और तुम पूरे नंबर निकाल के लेके आ रहे होगे। अब मोल कॉन्सेप्ट की बात करते हैं, मेन चीज देखो, 1 मोल ऑफ NH3 एट STP की अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या-क्या डिटेल्स दिख रही हैं। सबसे पहले तो एसटीपी है तो इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, 22.4 लीटर। एसटीपी है तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, 0 डिग्री सेल्सियस। एसटीपी है तो यहां पर से हमारे पास प्रेशर क्या हो जाएगा, एक एटीएम। लेकिन एक मोल है, एक मोल का मतलब क्या हो गया कि भैया मास हो जाएगा 17 ग्राम और सेम वे वेपर डेंसिटी क्या हो जाएगी 8.5, ठीक है। सो यहां पर से अपन जानते हैं एक मोल के अंदर यहां पर कितने मॉलिक्यूल्स हो रहे होंगे, 6.022 into ten to the power 23 molecules. अच्छा, मैं तुमसे एक बहुत बढ़िया सवाल करता हूं, अब तुम जानते हो एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने एटम है, तुम कहोगे भैया देखो यहां पर से अपने 4 एटम्स है, ठीक है, 4, एक नाइट्रोजन का 3 हाइड्रोजन के। तो मैंने बोला एक बात बताओ, यहां पर से एक मोल के अंदर कितने एटम है, एटम कितने, तो तुम बोल लोगे 4 into six point zero two two into ten to the power twenty three, so that's going to be twenty four point zero eight eight into ten to the power twenty three, ठीक है। तो ये इस तरीके से आंसर कर दिया अपन ने। उसके बाद में चलो अपन अगर आगे बढ़ते हैं, सो बेसिकली अब कुछ पीवाईक्यूज करेंगे, ठीक है। पीवाईक्यूज करते चलोगे so now you will get some confidence. सबसे पहले एक सिलेंडर है जिसके अंदर 68 ग्राम ऑफ अमोनिया है, अमोनिया मतलब NH3, NH3 का वेट क्या होता है भैया, 17 ग्राम, ठीक है। और अमोनिया गैस है एट एसटीपी, चलो बहुत बढ़िया। So volume occupied by gas, तुम जानते हो भैया एक मोल का यहाँ पर से एसटीपी पर एट एसटीपी क्या वॉल्यूम होता है, 22.4 लीटर। हमारे पास कितने मोल है, पहले तो नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेते हैं। नंबर ऑफ मोल्स कितने कैसे निकलेंगे, तुम्हारे पास गिवन मास क्या है, गिवन मास है तुम्हारा 68, और फिर मास ऑफ वन मोल कितना होता है 17 ग्राम, तो ये आ गया चार, तो चार मोल्स है हमारे पास। तो मैंने बोल दिया सबसे पहले तो अपन वॉल्यूम कैसे निकाल लेंगे, four into twenty two point four, तो ये कितना आ जाएगा तुम्हारा 89.6 लीटर, ठीक है। How many moles are present, तो ये तो तुमने निकाल ही दिया, चार है। उसके बाद में how many molecules of ammonia are present in the cylinder, तो ये भी तुम निकाल सकते हो, four into six point zero two two into ten to the power twenty three, तो अगेन वही आंसर आ जाएगा, twenty four point zero eight eight into ten to the power twenty three, ठीक है, सिंपल सा आंसर। चलो बहुत बढ़िया। उसके बाद में बॉस अगर अपन आगे बढ़ते हैं तो यार देखो अगर अभी अपन आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से क्या आ रहा है, अब तुम्हारी एक रिएक्शन आ रही है ब्यूट, ये है तुम्हारा ऑक्टेन, ठीक है, so this is your octane, ठीक है। चलो कंबशन करा रहे हैं अपन उसका, ओके बहुत बढ़िया, सेम रिएक्शन को बना रहने दो, तुम तो सीधी सीधी बात समझो। How many molecules of CO2 are produced when one mole of octane burns, तुम देख रहे होगे दो वॉल्यूम से यहाँ पर कितने वॉल्यूम बने इसके, 16 वॉल्यूम, ठीक है, तो एक वॉल्यूम से कितना बनता, आठ वॉल्यूम बनते, तो मैं बोल देता कि भैया सिंपल सी बात है आठ, ठीक है। So like how many molecules of CO2 are produced when one molecules नहीं होगा यार, यहाँ पर से एक छोटा सा करेक्शन है, how many moles, ठीक है, how many moles, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा एट मोल्स, ठीक है। उसके बाद क्या है, what volume at STP is occupied by the number of moles determined in part one. चलो ठीक है भाई, ये पूछ रहे हैं। सो भाई साहब यहाँ पर से अब तुम देखोगे what volume, तो भैया अपने पास आठ मोल्स हैं, तो एक मोल कितना करता है 22.4 करता है, इंटू एट कर दो, ठीक है। तो इसका जो भी आंसर है बेसिक कैलकुलेशन है, तुम कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। उसके बाद में if the relative molecular mass of CO2 is 44, what is the mass of CO2 produced by burning two moles of octane. अब दो मोल्स ऑफ ऑक्टेन से अपन को कितने वो मिले, 16 मोल्स, तो भैया 16 मोल्स का निकालना पड़ेगा, तो 16 इंटू फोर्टी फोर। अब इसका भी बेसिक कैलकुलेशन है, जो भी आंसर है तुम लेकर के कमेंट सेक्शन में बता देना, क्योंकि मैं अभी इतनी छोटी चीजों में बित नहीं रहा, ठीक है। उसके बाद में एक और पी बाई क्यू कर लेते हैं, आ जाओ चलो। एक फ्लास्क है जिसके अंदर जो है ना 3.2 ग्राम ऑफ SO2 है। सबसे पहले तो SO2, इसका मॉलिक्यूलर मास क्या है तुम ये निकाल लो, ठीक है, मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। तो ये कितना होगा, अब सिंपल सी बात है SO2 है बत्तीस प्लस सिक्सटीन इंटू टू, तो मतलब कि 64 ग्राम, ठीक है। हमारे पास गिवन कितना है, अब देखो एक मोल का मास कितना आता, ये तो अपन ने निकाल लिया कि 64 ग्राम, हमारे पास गिवन कितना है भैया 3.2 ग्राम, ठीक है। तो अब मोल्स पूछे जा रहे हैं, देखो डायरेक्टली फर्स्ट क्वेश्चन ही वही आ गया। तो मैंने बोला देखो यार अगर एक मोल का कितना होता है 64 ग्राम होता है, तो फिर अपना लेकर के 3.2 ग्राम में कितने मोल आएंगे, बताओ। तो मैं बोल सकता हूं कि भाई देखो यहां पर से अपन सिंपल सी बात रखते हैं three point two by sixty four, तो आंसर आ जाएगा पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। आंसर आ गया अपना point, zero point zero five, ठीक है। सो जीरो पॉइंट जीरो फाइव अपने पास में जो ना लेकर के मोल्स हो रहे होंगे। उसके बाद में नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कैसे निकालेंगे अपन, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो मैं ऐसे ही निकाल सकते हो भाई, पार्ट सेकंड का आंसर मैं बता रहा हूँ, zero point zero five into six point zero two two into ten to the power twenty three, ठीक है। ये भी तुम बेसिक कैलकुलेशन कर लेना। अच्छा, थर्ड पार्ट पे अगर मैं आ जाता हूँ तो यहाँ से सीन क्या है, volume occupied by three point two gram of S O two, तो मतलब कि यहाँ पर से अगेन अपन क्या करेंगे, zero point zero five into ten to the power, यहाँ पर से लेकर के सॉरी ट्वेंटी टू पॉइंट फोर, ठीक है, इंटू अपन किससे करा देंगे इसका ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से, और इसका आंसर भी तुम लोग कमेंट सेक्शन में बता देना। ये सारी चीजें मैं तुम्हें इसलिए दे रहा हूं कि तुम कुछ तो मेहनत करो इस सेशन को देखते हुए, क्योंकि पीवाईक्यूज करना बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। मैं मेन पूरी चीज कर रहा हूं, बेसिक कैलकुलेशन तुम्हारे हत्ते छोड़ रहा हूं। अब आ जाते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एम्पिरिकल फॉर्मूला पे। भैया एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है? एम्पिरिकल फॉर्मूला यार ये समझ लो अपन शॉर्ट कर रहे हैं चीजों को। देखो जैसे C six H twelve O six है, ये ग्लूकोज होता है, this is the molecular formula. इसमें से मैंने बोला सिक्स कॉमन ले लो, तो ये क्या हो जाएगा, सी एच टू हो जाएगा। मतलब देखो ना C six H twelve O six है, अब इसमें से by six by six by six कर दो तो ये क्या हो जाएगा, C one H two O one हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो देखो भाई ये हो गया, ग्लूकोज बन गया, और ये हो गया एम्पिरिकल फार्मूला सी एच टू ओ, ठीक है, सी एच टू ओ, ठीक है। तो ये जो चीज अपनी हो गई और उसके बाद सिक्स अपन ने निकाल लिया। अब यहां से होता क्या है, ये एन को अपन ने सिक्स मान लिया मान लो, ठीक है। तो हमारा जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया वो बेसिकली क्या हो गया, एन इंटू एम्पिरिकल फॉर्मूला, ठीक है। अच्छा सेम वे अगर अपन मास के टर्म्स में बात करें तो मास ऑफ मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पता क्या हो जाएगा, N into mass of empirical formula. देखनी है ये चीज, आ जाओ दिखाते हैं। C six H twelve O six, ठीक है। एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है अपना, सी एच टू ओ। मैंने बोला इसका मास निकाल लो जरा एक बार, इसका मास क्या होगा, ट्वेल्व प्लस टू प्लस सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा थर्टी, थर्टी ग्राम, ठीक है। और एन अपना सिक्स है। अब मैंने बोला चलो ठीक है, इस हिसाब से अगर अपन देखें तो अपना मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का मास कितना आना चाहिए, एन इंटू एम्पिरिकल फॉर्मूला का mass, so that's going to be six into thirty, that's going to be one eighty gram. Let's check it whether it's correct और नॉट. इसका निकाल लेते हैं अपन, आ जाओ डायरेक्टली। ट्वेल्व इंटू सिक्स प्लस ट्वेल्व इंटू वन, ठीक है, प्लस तुम्हारा लेकर के सिक्स इंटू सिक्सटीन, ठीक है, यस सिक्सटीन, ठीक है। चलो आ जाओ अब इसको देखते हैं, तो ये कितना आएगा, twelve into six seventy two plus twelve plus sixteen into six, मतलब कि लेकर के आ, कितना है एट्टी प्लस नाइन्टी सिक्स, ठीक है। So that's going to be eighty four plus ninety six and that's going to be one eighty only. तो तुम देख सकते हो वन एट्टी, वन एट्टी, तो आ गया ना सेम। इस तरीके से दिस वर्क्स। उसके बाद में ये अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है परसेंटेज कॉम्पोजिशन, मतलब एक पर्टिकुलर एलिमेंट का एक पूरे कंपाउंड में कितना परसेंटेज है, ठीक है। So percentage of an element in an compound, ठीक है, कैसे निकालेंगे, total weight of element in one molecule by gram molecular weight of compound, ठीक है, इंटू हंड्रेड। तो अब इसके बारे में अगर मैं ढंग से बात करूं अच्छे तरीके से समझना, तो बेसिकली इसको अपन कैसे निकालते हैं, आओ वाटर के थ्रू देख लेते हैं। जैसे percentage composition of H and H two O, तो एच टू ओ की अगर मैं बात करूं क्या क्या है, two into one plus sixteen, eighteen है, और यहाँ से अपने हाइड्रोजन की इसमें कितनी कॉन्ट्रीब्यूशन है, दो की। तो अपन कैसे निकालेंगे अब हाइड्रोजन का percentage composition, two by eighteen into hundred. So ये कितना हो जाएगा, ये हंड्रेड बाय नाइन हो जाएगा, which is going to be eleven point one one percent, ठीक है। तो ये अपना आंसर आ गया, समझ गए। तो इस तरीके से we can find the answer. अच्छा, उसके बाद में एक और बार कर लेते हैं, चलो हम लोग N A two C O three में dot ten H two O, ये जो हमारे पास में एक कंपाउंड है जिसके अंदर वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, तो हम लोग वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का निकालते हैं, चलो ठीक है। सबसे पहले तो पूरे का मास निकाल लेंगे, तो यहाँ से हमारा twenty three into two plus twelve plus forty eight plus ten into eighteen, तो ये आ गया टू एट्टी सिक्स, ठीक है। वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का मास कितना है, वन एट्टी है, सो one eighty by two eighty six into hundred. अब तुम स्पेसिफिक कैलकुलेशन बैठ के करते रहना, लेकिन मैंने बता दिया यहाँ से पहले कि भैया 62.9% जो है ना तुम्हारा लेकर के यहाँ पर से वाटर अवेलेबल है in this particular compound which is N A two C O three dot ten S two O, ठीक है। चलो अब कुछ पीवाईक्यूज करते हैं अपन तगड़े से, जिसमें सबसे पहले आ गया हमारे पास a compound made up of two elements X and Y, ठीक है। इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है भैया, एक्स टू वाई है, ठीक है। अच्छा, atomic weight of X is ten and Y is five, तो मैंने बोला इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला मास निकालना है, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ten into two plus five, twenty five, simple, okay. अच्छा, vapour density of a compound है पच्चीस, तो अपना मॉलिक्यूलर मास कितना आ जाएगा, that's going to be V D into two, तो that's going to be पच्चीस इंटू दो which is पचास, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो फाइंड मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, तो मैंने बोला देखो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है, एन इंटू होता है तुम्हारा एम्पिरिकल फॉर्मूला, लेकिन सेम में एक और चीज भी तो होती है, दैट तुम्हारा जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मास होता है, अपन को पहले एन निकालना पड़ेगा ना, कैसे निकालेंगे, वो होता है तुम्हारा किसके बराबर, N into empirical formula mass. तो मैंने बोला देखो पचास is basically equal to N into पच्चीस, तुम्हारा एन आ गया दो। अब अगर तुम देखो कि एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है अपना, एक्स टू वाई है, ठीक है। तो अगर मैं इसमें एन एम्पिरिकल फॉर्मूला करूंगा तो ये हमारा आ जाएगा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, ठीक है। तो ये ऐसे अगर मैं कर देता हूँ दो एक्स टू वाई, तो ये क्या आ जाएगा एक्स फोर वाई टू, समझ गए, सिंपल एकदम। चलो बहुत बढ़िया गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, gaseous compound of N and H contains 12.5% hydrogen. Hydrogen कितनी है अपनी, 12.5% है, ठीक है। By mass find the molecular formula of the compound. देखो पहली बात तो नाइट्रोजन का ऑटोमेटिकली लिख लो तुम, कितना हो जाएगा 87.5% हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसका आरएमएम बता रहे हैं अपन को, relative molecular mass is 37। Okay guys, बहुत बढ़िया। तो ऐसे क्वेश्चंस को देखो कैसे करना है, उसके लिए मैंने एक यहाँ पर से तुम्हारा सॉल्यूशन निकाल के लाया हूँ, because ये समझाना ही बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। चलो तो अब इसको अच्छे तरीके से देखना बॉस, यहाँ से सीन क्या, रुको मैं यहाँ पर इसकी थीम चेंज कर देता हूँ सो that तुम्हारे को अच्छे तरीके से विजिबल रहे। अ, एक सेकंड रुक जाओ, I guess now this is अच्छे तरीके से विजिबल अब हो रहा होगा, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो अब अगर इसको तुम देखते हो, देखो यहाँ पर हमारा एलिमेंट एन है जो, इसका अपन को जानते हैं परसेंटेज बाय मास कितना है 87.5 और हाइड्रोजन का कितना है 12.5। एटॉमिक मास किसका कितना होता है 14 और इसका 1 होता है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले तो नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए हम जस्ट मान लेते हैं, अज्यूम कर लेते हैं कि 100 है मान लो, तो हम क्या कर देते हैं उसके जो ना लेकर के एटॉमिक मास से डिवाइड कर देते हैं जो भी उनका परसेंटेज कॉम्पोजिशन है। तो मैंने बोला देखो यहाँ पर क्या आ गया 6.25, इधर आ गया 12.5। जो सबसे छोटा है उससे डिवाइड कर दो, सिक्स पॉइंट सिंपलेस्ट रेशियो के लिए 6.25 बाई 6.25 करोगे ये 1 आ जाएगा, और 12.5 को अगर करोगे 6.25 से तो ये 2 आ जाएगा। तो यहाँ से अपन को एक एम्पिरिकल फॉर्मूला पता पड़ गया कि हमारा क्या है एन एच टू है, ठीक है। अब एन एच टू है अपने पास, तुम समझ रहे हो, अपने पास में क्या है एन एच टू है, ठीक है। अब एन एच टू को अगर तुम देखते हो तो एन एच टू का मास कितना आ गया 16, ठीक है। और हमारे पास में रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास कितना है, relative molecular mass is 37। Okay guys बहुत बढ़िया। तो मैंने बोला एक काम करते हैं, मॉलिक्यूलर वेट 37 है, तो अपन सबसे पहले तो एक काम कर लेते हैं, देखो यहाँ से एक चीज करते हैं अपन, अगर हमारे पास में मान लो एम्पिरिकल फॉर्मूला जो है ना क्या आ रहा है एन एच टू आ रहा है, ठीक है, और हमारे पास मॉलिक्यूलर फॉर्मूला का जो मास है that is going to be 37 और ये अपना 16 है, ठीक है। तो अपन एन कैसे निकालेंगे, एम एफ का मास बाय एम्पिरिकल फॉर्मूला का मास, जो कि हमारा कितना आ जाएगा 37 बाय 16, 2.34 के समथिंग आ रहा होगा, जिसको अपन समवेयर समवेयर मान लेंगे 2 के, ठीक है। तो अगर अपन 2 और यहाँ से लिख देते हैं अपना एन एच टू, तो ये क्या आ जाएगा अपना N two H four. Now this is the compound, और तुम देख सकते हो आंसर यही है एन टू एच फोर, ठीक है। चलो भैया एक सवाल और करा दो, चलो आओ भाई बिल्कुल करा देते हैं। एक सवाल अगर तुम और करने को जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से अगर तुम एक और सवाल देखते हो तो ये देखो, ये भी एकदम बढ़िया सा सवाल है, अच्छे तरीके से देखना, ठीक है, कि हमारे पास क्या है, when excess lead nitrate solution was added to a solution of sodium sulphate 15.5 gram of lead sulphate. देखो जो डिटेल्स मिला करें उन्हें पहले ही लिख दिया करो। लीड सल्फेट जो होता है अपना वो बेसिकली होता है P B S O four, ये कितना है अपने पास 15.15 ग्राम, ठीक है। Where were precipitated, what mass of sodium sulphate was present in the original solution. तो अपन से पूछा जा रहा है कि भैया सोडियम सल्फेट कितना प्रेजेंट था इस केस में इधर पे, ठीक है, यही पूछा गया, निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सबसे पहले तो क्या करो, यहाँ पर से अपना जो रिएक्शन है ना उसमें देखो N A two S O four का मास निकाल लो, तो two into twenty three plus thirty two plus sixty four plus forty six plus thirty two plus sixty four, ये बेसिक कैलकुलेशन तुम लोग करते रहना, वन फोर्टी टू ग्राम आ गया। Plus P B N O three whole twice का अपन इसलिए कुछ नहीं कर रहा है क्योंकि कोई जरूरत ही नहीं है। और यहाँ से देखोगे ये कितना आ जाएगा, ये आ गया तुम्हारा लेकर के two hundred seven plus thirty two plus sixty four which is three hundred three gram. अच्छा एक चीज तुम देखोगे पी वाई क्यूज में सारे सारे तुम्हारे पास जो ना मॉलिक्यूलर लाइक जो एटॉमिक मासेस है ना वो गिवन है, तो एटॉमिक मासेस जो ना गिवन आते हैं, लेकिन स्टार्टिंग के कुछ कुछ के लिए नहीं आते, एक से बीस के लिए नहीं आते, जो तुम्हें याद भी रहते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद में जो ना लेकर के they are given atomic masses, ठीक है। चलो अब यहाँ से मैंने बोला देखो ये चीज हो गई, तो अगर मैंने बोला 303 gram of lead sulphate is precipitated by 142 gram, तो अगर हमारे पास में मान लो 15.15 ग्राम मिल रहा है एट लास्ट, तो कितना होगा, रेशियो लगा लेते हैं सिंपल सा, 15.15 lead sulphate is precipitated by 15.15, ठीक है, इंटू 142 बाय 303। अब ये एक बहुत ही ज्यादा कीन कैलकुलेशन है, तो इसको तुम करोगे तो the answer is going to be 7.1 ग्राम, लेकिन तुम्हें इसको कैलकुलेट करना है क्योंकि हैबिट बिल्ड करनी है। अब तुम ऐसे हर तरीके के क्वेश्चन को जो ना लेकर के यहाँ पर से सॉल्व कर सकते हो, because now you guys are prepared for the mole concept chapter as well, and now we are done with the chapter. मैंने यहाँ पर हर तरीके की चीज को अच्छे तरीके से समझा दिया है, तुमने 20 से 25 मिनट के अंदर अंदर जो ना बढ़िया तरीके से पूरे चैप्टर को डन किया है, एंड आई होप सो तुमको सबको समझ में आ गया हो। अभी हम रखते हैं यार इस वाले वीडियो में इतना ही, एंड मिलते हैं तुम्हारे अपकमिंग वीडियोस में। तब तक के लिए thanks for watching, happy learning, bye bye, love you all, hustle hard.